Hey what's up, welcome back to another brand video. तो गाइज आज की इस वीडियो को सिंपल एक्सप्लेनेशन वीडियो है। सिंपल कुछ चीज़ें मैं एक्सप्लेन करूंगा, वो आपको खुद करना होगा, ठीक है। सो, आज की इस वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं, मैं आपको बताने वाला हूँ कि tencent gaming buddy और gameloop में कौन सा ज़्यादा बेटर है। मैंने दोनों यूज़ किए हैं एंड अभी आप देख सकते हो मेरे पास टेंसेंट है, मैंने इसको इंस्टॉल करके प्रॉपर टेस्ट किया है, इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। और gameloop तो मैं ऑलरेडी चला रहा था, ठीक है, और उसके ऊपर मैंने स्ट्रीम भी की है, ठीक है। तो इसके ऊपर भी मैंने टेस्टिंग स्ट्रीम की है प्राइवेट करके, एंड जो कि बिल्कुल घटिया हुई है, एंड वो मैं बताऊंगा क्यों एंड और क्या वजह है, क्यों किस वजह से टेंसेंट अभी बिल्कुल ठीक नहीं रहा। सबसे पहली वजह, ठीक है, वीडियो शुरू करते हैं एंड प्रॉपर एक्सप्लेन करता हूँ। सबसे पहली वजह, जो gameloop है वो स्टार्टिंग में जब चेंज किया था टेंसेंट से, तो पर वो इतना मतलब स्मूथ नहीं था, इतने उसके अंदर ऑप्शन नहीं थे, इतनी चीज़ें नहीं थी, ठीक है। तो पर आस्ता आस्ता उसको सेट करा गया, क्योंकि टेंसेंट ने क्या किया, टेंसेंट ने उसको प्रॉपर कन्वर्ट किया। टेंसेंट ने ऑफिशियल न्यूज़ दी कि हमने उसके लिए एक अलग ही बना दिया है, जो पबजी खेलते हो आप उसके लिए हमने gameloop को अलग ही कर दिया है ताकि आप आसानी से खेल सको। इस वजह से वो अब ज़्यादा स्मूथ परफॉर्म करता है as compare to Tencent gaming, ठीक है। tencent gaming buddy में सबसे पहली चीज़ तो उसकी इंस्टॉलेशन काफ़ी देर लगती है, ठीक है, आपको काफ़ी देर लगती है, आपको अपडेट करना पड़ता है, काफ़ी अपडेट्स आती रहती हैं tencent gaming buddy की as compare to gameloop. Gameloop की इतनी अपडेट नहीं आती और इतना ऑप्टिमाइज अब नहीं रहा Tencent gaming buddy as compare to gameloop. And gameloop काफ़ी ऑप्टिमाइज भी है, दोनों सेम ही है, पर उसके अंदर भी gameloop वाला इंजन ही चल रहा होता है टेंसेंट गेमिंग। अगर आप ये सोचते हो कि मैं tencent gaming buddy करके कर लूँगा, आपको परफॉर्मेंस वही मिलेगी जो आपको वहाँ पे मिल रही है, बट क्या आपकी ज़्यादा मेहनत लगेगी, ज़्यादा टाइम ज़ाया होगा और आपको बैन का भी ख़तरा हो सकता है, कि आपको जब एक चीज़ अलाउ ही नहीं है उस तो आप क्यों ट्राई कर रहे हो, ठीक है। एंड पिछली वीडियो जो है लोग देख रहे हैं उससे लोग कर सकते हैं एंड बैन नहीं भी पड़ता, चलो, पर मेरा यही कहना है कि आप gameloop यूज़ करो। लो एंड पीसी भी अगर आपका है तो आप gameloop आपको बेस्ट परफॉर्मेंस देगा as compare to Tencent gaming. तो आपको gameloop यूज़ करना चाहिए, gameloop काफ़ी ज़्यादा बेटर परफॉर्म करता है एंड gameloop की अपडेट भी आती है एंड काफ़ी ज़्यादा ऑप्टिमाइज है, एंड टेंसेंट की बार बार अपडेट आती रहती है, एंड ऊपर से चाइनीज़ वगैरह आपको इंग्लिश में सब कुछ मिल जाएगा। gameloop ट्राई करो, बेस्ट है। एंड अगर आप कह रहे हो यार आपका थोड़ा सा लैग हो रहा है, तो आप मेरी वो वाली वीडियो जाके देखो जिसमें आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। कौन सी वीडियो वो भी मैं आपको बताता हूँ, कौन सी वीडियो जाके देखो। अगर आप यहाँ पे आते हो वीडियो में तो यहाँ पे देखो मैंने चार वीडियोस डाली हैं, पूरी सीरीज़ है, ठीक है। इधर अगर आप नहीं देखना चाहते आप प्लेलिस्ट में जाओ, यहाँ से आपको पूरी सीरीज़ मिल जाएगी मेरी gameloop सीरीज़। तो आगे नई सीरीज़ भी बनाने की मैं कोशिश करूँगा, मुझे टाइम मिले, क्योंकि मैं जॉब पे होता हूँ, मैं सैटरडे संडे मुझे टाइम मिलता है तो मैं उस दौरान ही बनाऊँगा। तो आज संडे है, ये वीडियो बना रहा हूँ, तो वो भी टाइम निकाला है मुश्किल से, क्योंकि और काम होते हैं घर के एंड काफ़ी, तो उसमें बिजी हो जाता है। तो भाई फुल हार्ड वर्किंग बोलते हैं ना, वो वाला सीन।
तो यहाँ पे ये मेरी पूरी सीरीज़ है, gameloop को डाउनलोड करना देखो, उसके बाद उसकी सेटिंग समझो, एंड उसके बाद उसका lag fix करेगा ये, रजिस्ट्री विस्ट्री जो भी है, हमने रजिस्ट्री नहीं दी इसके अंदर, वैसे तो रजिस्ट्री फाइल नहीं दी मैंने, टाइटल में गलती से मुझे लिख दिया, मुझे याद नहीं आया, पुरानी वीडियो का टाइटल उठा के लगा दिया मैंने। और दूसरी बात, आपने क्या करना है, ये 120 एफ पी एस वाली जो वीडियो ये ज़रूर देखनी है, इससे आपको बहुत ज़्यादा फ़र्क मिलेगा। और चौथी वीडियो जो कि आपको tencent के अंदर कन्वर्ट कर देगा gameloop को, यार आपको टेंशन ही नहीं है, आपको tencent के अंदर गेम क्यों करना है, आपको 10 प्रोटेक्ट यूज़ करना है ना, 10 प्रोटेक्ट यहाँ से ही हो जाएगा आपका, ठीक है। तो इसको यूज़ करो, इंजॉय करो, एंड मेक श्योर आप इस वीडियो को ज़रूर समझे होगे। एंड मैं सिर्फ इसीलिए ही वीडियो ऐसी बनाता हूँ ताकि आप लोगों के लिए बना सकूँ, आप लोगों को समझ आ जाए। तो gameloop यूज़ करो, परफेक्ट है। एंड पहले tencent gaming buddy परफेक्ट था तो मैं उसके बारे में बताता था, बट अब कोई फ़ायदा नहीं है उसको यूज़ करने का, जस्ट सेम इंजन है एंड आपको सिर्फ ये यूज़ करना है जिसमें आपको ज़्यादा वो मिलती है आसानियाँ, तो आपको वही यूज़ करना है, ठीक है गाइस। तो जल्दी से गाइस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना एंड वीडियो को ज़रूर लाइक करना। फिफ्टीन हंड्रेड सब्सक्राइबर हमारे में हंड्रेड रह गए, पर हमने टू के करने जल्दी इस चैनल पे भी। एंड मेक श्योर आप ज़रूर लाइक करोगे, सब्सक्राइब करोगे एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना यार। मिलते हैं अगली वीडियो में। जस्ट सिंपल मैंने यही बताना चाह रहा था एंड प्रॉपर डिटेल से इंस्टॉलेशन देखनी, पूरी सीरीज़ मैंने क्रिएट की यार, आप देखो, एंजॉय करो आराम से। मिलते हैं अगली वीडियो।